मामला कोटवाली थाना चेतर के बिछिया रोड का है जहां आज 20,000 के इनामी महिपाल रूफ नेपाली को कोटवाल पुलिस और बिछवा थाना पुलिस ने मुटभेल के दौरान गिराफतार कर लिया पुरे मामले के जानकारी देते हुए पुलिस अदिक्षब विनोत कुमार ने बताया कि महिपुरी कोटवाली पुलिस और बिछवा थाना पुलिस सहुंत रूप से वहां चेकिंग कर रही थी चेकिंग के दौरान महिपाल रूप नेपाली जो अदुपुरा का रहने वाला है वहां से निकला और पुलिस ने आरोपी अभियुक्त को रोकने की कोशिश की वह नहीं रुका तो उसने पुलिस के उपर गोली चला दी और जबावी कारवाई में पुलिस ने फायर कर दिया जिससे आरोपी अभियुक्त के पैर में गोली लगी और गोली लगने से आरोपी मौके पर गिर पड़ा जिसके पास से एक मुबाईल, एक तमंचा और मोटर सैकल सहीद कार्तूस भी वरामद हुए आरोपी अभियुक्त के उपर एक दरजन से अधिक अलग जनपदों में मुकत भपंजिक रहत है इसी के चलते पुलिस द्वारा रोपी अभियुक्त के उपर बीस हजार का इनाम भी रखा गया था आज कोतवाली थानाचित के बिशिया रोड पर इंस्पेक्टर कोतवाली अजीद सिंग और येसो बिश्वा अमिज सिंग चेकिंग कर रहे थे इस दोरान एक काले मोटर साइकल से एक विक्ति आता हुआ दिखाई दिया उसको रोपने का प्रियास किया तो वो चकमा दे के भागने लगा और पुलिस पर फाइरिंग करने लगा तो पुलिस ने जवावी फाइरिंग की जिसमें से उसके पैर में गोली लगी है और वो घेरा बंदी करके पुलिस ने क्रिफ्तार किया है उसके कबजे से एक मोटर साइकल बिना नंबर की कट्टा और कार्टूस भी बरामद होए है अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमें लाइक करें सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और हाँ बेल आइकॉन दबाना न भूले ताकि हर ख़बर का अपडेट आप तक पहुँचे तुरंद आप हमें स्टार, ट्विटर और फेस्बुक पर भी फॉलो कर सकते हैं हमारे आईटी है